हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको सिंपल Salwar की कटिंग करना सिखाएंगे बहुत ही आसानी से। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने salwar cutting करने के लिए दो मीटर कपड़ा लिया है।
देखिए कपड़े को इस प्रकार से हमने फोर फोल्ड में बिछाया हुआ है इस तरीके से।
तो ये किनोरी वाली साइड रखी है और ये बंद वाली साइड मैंने अपनी तरफ रखी है और ऊपर की तरफ से हमने कपड़े को कट करके सीधा कर लिया है। अब हमें अपने Salwar की लंबाई देखना है। तो Salwar की जितनी भी लंबाई है उसमें हम ऊपर की तरफ छः इंच का बेल्ट अटैच करेंगे। तो यहाँ पर जितना हमें बेल्ट लगाना है उतना हम इंची टेप को ऊपर छोड़ते हुए लंबाई नापेंगे। तो Salwar की लंबाई जितनी भी तैयार है उसमें हम एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेंगे। तो यहाँ पर हमारी Salwar की लंबाई थी थर्टी नाइन इंच, तो मैंने एक इंच प्लस करके फोर्टी इंच पे निशान लगाया है। तो देखिए यहाँ पर मैंने फोर्टी इंच पर निशान लगाया है और दूसरे साइड में भी हमें छः इंच इंची टेप को ऊपर छोड़ते हुए इस तरीके से निशान को लगा लेना है चालीस इंच पर एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन के साथ। और उसके बाद हमारे ये जो दोनों साइड के निशान हैं हम इन्हें सीधा कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से सीधा वाला स्केल का हमें यूज़ करना है यहाँ पर और दोनों निशानों को हम सीधा कर लेंगे। देखिए दोस्तों, निशान सीधे हो चुके हैं। उसके बाद यहाँ पर हमें बॉटम को फोल्डिंग के लिए कपड़ा लेना है। बॉटम को फोल्ड करने के लिए यहाँ पर हमने डेढ़ इंच कपड़े का यूज़ किया है और डेढ़ इंच पर हमने ऐसे निशान लगाए हैं। देखिए यहाँ पर मैंने डेढ़ इंच पर निशान लगाकर उस निशान को सीधा कर लिया है। अगर आप थोड़ा चौड़े पाचे बनाना चाहते हैं तो आप दो से ढाई इंच पर भी निशान लगा सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये निशान भी हमने सीधे कर लिए हैं। अब उसके बाद यहाँ पर हमें जो है अपने आसन का निशान लगाना है। तो देखिए छः इंच तो हमें ऊपर की तरफ बेल्ट को छोड़ देना है क्योंकि यहाँ पर बेल्ट अटैच होगा और हमारा आसन जो है वो हम लगाएंगे सोलह इंच पर जो कि तैयार रहेगा और इसमें हमें एक इंच की मार्जिन प्लस करना है। तो ये टोटल निशान हमारा फाइनल जो रहेगा वो आएगा सत्रह इंच पर। इस तरीके से हमने सत्रह इंच पर निशान लगा दिया है। अब हमें तैयार पांचे का निशान लगाना है। तो जैसे मोरी हमें छः इंच की तैयार रखना है तो देखिए यहाँ पर हमें छः इंच पर ऐसे निशान लगा लेना है और डेढ़ इंच यहाँ पर हम मार्जिन लेंगे। आप जितनी भी मोरी तैयार रखना चाहते हैं उतना निशान लगा सकते हैं और डेढ़ इंच मार्जिन लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो आपको भी डेढ़ इंच ही लेना है। और देखिए इस तरीके से हमें इन दोनों पॉइंट पर स्केल रखते हुए ऐसे हम मिला देंगे आसन से बॉटम के मार्जिन वाले निशान तक। देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर स्केल से मिला दिया है। अब हम जो है जितना हमने निशान लगाया था उसी निशान पर हम इसे कट कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, हमें बिल्कुल निशान पर कट करना है क्योंकि हमने मार्जिन वगैरह पहले ही ले ली थी, अब हमें कोई भी मार्जिन नहीं लेना है। तो देखिए यहाँ पर हमने कटिंग तो कर ली है। अब ये जो हमारे बॉटम फोल्डिंग का हमने निशान लगाया था, अब यहाँ पर हमें एक कट लगाना है। तो देखिए इस तरीके से एक कट हमने लगा दिया है। अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है इससे हम बेल्ट और म्यानी कट करेंगे। तो देखिए ये जो है कपड़ा दो हिस्सों में बचा हुआ है, तो दोनों को एक के ऊपर एक रखते हुए हमने अच्छे से प्रेस लगाकर सेट किया है। देखिए ये दो हिस्सों में कपड़ा है। अब हम इसकी लंबाई और चौड़ाई नापेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर सबसे पहले हम लंबाई देखेंगे। तो हमारे बेल्ट की लंबाई टोटल हम तैयार रखेंगे छः इंच। तो छः इंच पर हमें इस तरीके से निशान लगा देना है और ढाई इंच हमें यहाँ पे एक्स्ट्रा निशान लगाना है। तो अगर हम इसे टोटल देखेंगे तो ये साढ़े आठ इंच आ जाएगा। तो इसी तरह से हमें साढ़े आठ इंच पर ऐसे एक स्ट्रेट निशान लगा लेना है। देखिए सीधा सीधा ऐसे निशान लगा लेना है और साढ़े आठ इंच पर ही हम इसे थोड़ी थोड़ी दूरी पर निशान लगाते जाएंगे। ये हमारे बेल्ट की टोटल लंबाई होगी, जिसमें ढाई इंच की हमने मार्जिन ली है और तैयार बेल्ट हमारा छः इंच का है। तो देखिए यहाँ तक हमने ऐसे निशान लगा लिया है। अब इन निशानों को भी हम स्केल से सीधा कर लेंगे। देखिए इस तरीके से हमें स्केल रखते हुए निशानों को सीधा कर लेना है। उसके बाद हम अपने बेल्ट की चौड़ाई चेक करेंगे। हमने लंबाई का निशान तो लगा दिया है। अब हमारा जो तैयार बेल्ट रहेगा वो रहेगा तेईस इंच, ट्वेंटी थ्री इंच। उसमें हमें एक इंच की लूजिंग लेना है एक्स्ट्रा मार्जिन सिलाई के लिए। तो टोटल यहाँ पर हम चौबीस इंच पर निशान लगा देंगे। देखिए इस तरीके से चौबीस इंच पर निशान लगाते हुए हमें इस निशान को भी सीधा कर लेना है और जितना हमने निशान लगाया है उतना ही हमें बेल्ट को कट कर लेना है। मार्जिन वगैरह का हमने एक्स्ट्रा कपड़ा पहले ही इसमें ले लिया था। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने बेल्ट को कट कर लिया है चारों तरफ से। अब ये जो थोड़ा सा हिस्सा यहाँ पर कम पड़ गया है कटा हुआ, देखिए थोड़ा सा कटा हुआ कम है, यहाँ पर हम छोटा सा एक जॉइंट लगा देंगे। इस तरह से देखिए दो पट्टियों को देखिए दो पट्टियां ली हैं हमने कपड़े की, ऐसे रखते हुए हाफ इंच चढ़ाकर ऐसे रखकर थोड़ा सा इसे एक्स्ट्रा कट कर लेंगे। ये जॉइंट लग जाएगा यहाँ पर, तो हमारा ये जो कपड़ा कम है वो बिल्कुल बराबर आ जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमने बेल्ट कट कर लिया है। अब हमने ये दो पीसेस को लिया है जिससे हम म्यानी कट करेंगे। तो देखिए ये दो हैं पीसेस। अब हमें म्यानी की लंबाई जो है वो लगभग आठ इंच रखना है। देखिए हम आठ इंच पर ऐसे निशान लगा देंगे गोलाई में, और यहाँ पर भी हम आठ इंच पर निशान लगा देंगे। और ऐसे इसे हल्का सा गोलाई देते हुए हमें इसे कट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमने म्यानी कट कर ली है और अपने सभी Salwar के पार्ट्स को अच्छे से सेट कर लिया है। तो देखिए आप देख पा रहे होंगे दोस्तों, हमने अपनी Salwar को अच्छे से सेट कर लिया है। ये salwar cutting का फाइनल लुक है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो दोस्तों तो वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।